संज्ञा।
संज्ञा का तात्पर्य है नाम या पहचान। संज्ञा में हम जिस किसी का भी परिचय जानना चाहते हैं, सबसे पहले उसका नाम जानना चाहते हैं। व्याकरण में नाम को ही संज्ञा कहते हैं। गंगाराम नाम का एक किसान था। वह एक गांव में रहता था। उसके पास दो बैल थे, हीरा और मोती। दोनों बैलों में बहुत प्यार था। वह अपने बैलों को बहुत चाहता था। पशु भी प्यार के भूखे होते हैं। ऊपर दिए गए वाक्यों में गंगाराम, किसान, बैल, हीरा और मोती ये व्यक्ति एवं प्राणियों के नाम है। चारे और पानी ये वस्तु के नाम है। प्यार भाव का नाम है। गांव स्थान का नाम है। किसी प्राणी, स्थान, वस्तु, भाव या गुण के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, प्राणी, वस्तु अथवा स्थान का ज्ञान हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सुभाष चंद्र बोस, श्री कृष्ण, किशोर, कामधेनु, गीता, रामायण, कल्पवृक्ष, शिमला, भारत आदि। जातिवाचक संज्ञा, जो संज्ञा शब्द किसी प्राणी, स्थान या वस्तु की पूरी जाति का बोध कराते हैं, वे जातिवाचक संज्ञा शब्द कहलाते हैं। जैसे आदमी, जानवर, पक्षी, किताब, स्त्री, पुरुष, विद्यालय, शहर, गांव, पहाड़ आदि। ध्यान देने योग्य बातें। कभी-कभी व्यक्तिवाचक संज्ञाएं जातिवाचक संज्ञाओं की तरह प्रयुक्त होती है। आज भी भारत में हरीशचंद्रों की कमी नहीं है। समाचार पत्र में कलयुग के श्रावण कुमारों के बारे में पढ़कर अच्छा लगा। नोट: हरीशचंद्र सच्चाई के लिए जाने जाते हैं एवं श्रवण कुमार पितृभक्ति के लिए। ऊपर के वाक्यों में दोनों व्यक्तिवाचक संज्ञा जातिवाचक संज्ञा के रूप में प्रयुक्त हुए हैं। कभी-कभी जातिवाचक संज्ञाएं व्यक्तिवाचक संज्ञाओं की तरह प्रयुक्त होती हैं। जैसे शास्त्री जी का नारा था, जय जवान जय किसान। नेहरू जी बच्चों को बहुत चाहते थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू। टैगोर को गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया, रविंद्रनाथ टैगोर। भाववाचक संज्ञा, जो संज्ञा शब्द किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, पदार्थ के गुण, दोष, दशा, अवस्था आदि का बोध कराते हैं, वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। जैसे सुख, दुख, ममता, प्यार, सुंदरता, ईमानदारी, सच्चाई, बेईमानी, बुढ़ापा, बचपन, यौवन आदि।
विशेष, भाववाचक संज्ञाओं को हम स्पर्श नहीं कर सकते, इन्हें हम केवल अनुभव कर सकते हैं। हिंदी भाषा में अंग्रेज़ी व्याकरण के प्रभाव से संज्ञा के दो भेद हैं और स्वीकृत कर लिए गए हैं। ये है द्रव्यवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा, जिन संज्ञा शब्दों से किसी धातु या द्रव्य का बोध होता है उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे लोहा, लकड़ी, सोना, चांदी, तांबा, मिट्टी, तेल, घी आदि। समूहवाचक संज्ञा, जिन संज्ञा शब्दों से एक ही जाति के व्यक्तियों, वस्तुओं के समूह का बोध होता है उन्हें समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सभा, कक्षा, दरबार, परिवार, सेना, भीड़, टीम, दल, संघ, गुच्छा आदि। भाववाचक संज्ञा शब्दों की रचना। भाववाचक संज्ञाएँ पाँच प्रकार से बनती है। जातिवाचक संज्ञा से, सर्वनाम से, विशेषण से, क्रिया से, अव्यय से। जातिवाचक संज्ञाओं से भाववाचक संज्ञा बनाना। जातिवाचक संज्ञा मित्र, भाववाचक संज्ञा मित्रता। जातिवाचक संज्ञा भाई, भाववाचक संज्ञा भाईचारा। जातिवाचक संज्ञा जवान, भाववाचक संज्ञा जवानी। जातिवाचक संज्ञा ईश्वर, भाववाचक संज्ञा ऐश्वर्य। जातिवाचक संज्ञा वीर, भाववाचक संज्ञा वीरता। जातिवाचक संज्ञा खेत, भाववाचक संज्ञा खेती। जातिवाचक संज्ञा प्रभु, भाववाचक संज्ञा प्रभुता। जातिवाचक संज्ञा परिवार, भाववाचक संज्ञा पारिवारिक। जातिवाचक संज्ञा नेता, भाववाचक संज्ञा नेतृत्व। जातिवाचक संज्ञा सेवक, भाववाचक संज्ञा सेवा। जातिवाचक संज्ञा डाकू, भाववाचक संज्ञा डाका। जातिवाचक संज्ञा युवा, भाववाचक संज्ञा यौवन। जातिवाचक संज्ञा माता, भाववाचक संज्ञा मातृत्व। जातिवाचक संज्ञा शत्रु, भाववाचक संज्ञा शत्रुता। जातिवाचक संज्ञा बच्चा, भाववाचक संज्ञा बचपन। जातिवाचक संज्ञा दानव, भाववाचक संज्ञा दानवता। जातिवाचक संज्ञा पंडित, भाववाचक संज्ञा पंडिताई। जातिवाचक संज्ञा भक्त, बात रिपीट, भाववाचक संज्ञा भक्ति। जातिवाचक संज्ञा ठग, भाववाचक संज्ञा ठगी। जातिवाचक संज्ञा सज्जन, भाववाचक संज्ञा सज्जनता। जातिवाचक संज्ञा मजदूर, भाववाचक संज्ञा मजदूरी। जातिवाचक संज्ञा राष्ट्र, भाववाचक संज्ञा राष्ट्रीयता। जातिवाचक संज्ञा व्यक्ति, भाववाचक संज्ञा व्यक्तित्व। जातिवाचक संज्ञा बूढ़ा, भाववाचक संज्ञा बुढ़ापा। जातिवाचक संज्ञा लड़का, भाववाचक संज्ञा लड़कपन। जातिवाचक संज्ञा पशु, भाववाचक संज्ञा पशुता। जातिवाचक संज्ञा मानव, भाववाचक संज्ञा मानवता।
जातिवाचक संज्ञा कवि, भाववाचक संज्ञा कवित्व, जातिवाचक संज्ञा चोर, भाववाचक संज्ञा चोरी, जातिवाचक संज्ञा संस्कृति, भाववाचक संज्ञा संस्कार। सर्वनामों से भाववाचक संज्ञा बनाना। सर्वनाम निज, भाववाचक संज्ञा निजत्व। सर्वनाम मम, भाववाचक संज्ञा ममत्व। सर्वनाम अहम, भाववाचक संज्ञा अहंकार। सर्वनाम अपना, भाववाचक संज्ञा अपनापन। सर्वनाम सर्व, भाववाचक संज्ञा सर्वस्व। सर्वनाम पराया, भाववाचक संज्ञा परायापन। विशेषणों से भाववाचक संज्ञा बनाना। विशेषण आदरणीय, भाववाचक संज्ञा आदर। विशेषण युवा, भाववाचक संज्ञा यौवन। विशेषण मोटा, भाववाचक संज्ञा मोटापा। विशेषण विद्वान, भाववाचक संज्ञा विद्वानता। विशेषण ठंडा, भाववाचक संज्ञा ठंडक। विशेषण भयानक, भाववाचक संज्ञा भय। विशेषण बुरा, भाववाचक संज्ञा बुराई। विशेषण आलसी, भाववाचक संज्ञा आलस्य। विशेषण निर्धन, भाववाचक संज्ञा निर्धनता। विशेषण काला, भाववाचक संज्ञा कालीमा। विशेषण उदार, भाववाचक संज्ञा उदारता। विशेषण गहरा, भाववाचक संज्ञा गहराई। विशेषण महँगा, भाववाचक संज्ञा महँगाई। विशेषण एक, भाववाचक संज्ञा एकता। विशेषण कृतज्ञ, भाववाचक संज्ञा कृतज्ञता। विशेषण खट्टा, भाववाचक संज्ञा खटास। विशेषण सुंदर, भाववाचक संज्ञा सुंदरता। विशेषण लघु, भाववाचक संज्ञा लघुता। विशेषण अच्छा, भाववाचक संज्ञा अच्छाई। विशेषण चालाक, भाववाचक संज्ञा चालाकी। विशेषण ऊँचा, भाववाचक संज्ञा ऊंचाई। विशेषण प्यासा, भाववाचक संज्ञा प्यास। विशेषण स्वस्थ, भाववाचक संज्ञा स्वास्थ्य। विशेषण हरा, भाववाचक संज्ञा हरियाली। विशेषण आवश्यक, भाववाचक संज्ञा आवश्यकता। विशेषण चतुर, भाववाचक संज्ञा चतुराई। विशेषण मधुर, भाववाचक संज्ञा माधुर्य या मधुरता। क्रिया लड़ना, भाववाचक शब्द लड़ाई। क्रिया छपना, भाववाचक शब्द छपाई। क्रिया उड़ना, भाववाचक शब्द उड़ान। क्रिया बहना, भाववाचक शब्द बहाव। क्रिया चुनना, भाववाचक शब्द चुनाव। क्रिया छोड़ना, भाववाचक शब्द छूट। क्रिया पहचानना, भाववाचक शब्द पहचान। क्रिया चढ़ना, भाववाचक शब्द चढ़ाई। क्रिया मिलना, भाववाचक शब्द मिलाप। क्रिया बिकना, भाववाचक शब्द बिक्री। क्रिया सजाना, भाववाचक शब्द सजावट। क्रिया भूलना, भाववाचक शब्द भूल। क्रिया चलना, भाववाचक शब्द चाल। क्रिया लिखना, भाववाचक शब्द लिखाई। क्रिया थकना, भाववाचक शब्द थकान। क्रिया कहना, भाववाचक शब्द कहावत। क्रिया हंसना, भाववाचक शब्द हँसी। क्रिया रोकना, भाववाचक शब्द रुकावट। अव्यय से भाववाचक संज्ञा बनाना। अव्यय समीप, भाववाचक संज्ञा समीपता या सामीप्य। शीघ्र, शीघ्रता। मना, मनाही। धिक, धिक्कार। दूर, दूरी। नीचे, नीचाई।
तेज, तेजी, निकट, निकटता, ऊपर, ऊपरी। हमने सीखा, जिस शब्द के द्वारा किसी स्थान, व्यक्ति, जाति, भाव और संबंध का बोध हो, उसे संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा।